Hello friends, Pragya's kitchen में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे किचन में बहुत ही टेस्टी चटाकेदार सब्जी बनने वाली है। ये सब्जी आप सीजनल ही खा सकते हैं, अभी इसका सीजन है और ये अभी मार्केट में बहुत मिल रहे हैं। ये है काचरा और फली की सब्जी। मैंने यहाँ पर ये 250 ग्राम काचरे लिए जो कि ऊपर से हार्ड है और साइज़ में ये छोटे-छोटे हैं। ऐसे ही काचरे अपने को इस सब्ज़ी के लिए चाहिए क्योंकि इससे तैयार सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी तैयार होने वाली है। इन काचरों को अपन अभी साइड में रखते हैं। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। काचरे के साथ अपन ग्वार फली मिलाने वाले हैं। लंबी वाली ग्वार फली तो बारह ही महीने मार्केट में मिल जाती है, बट ये गोल वाली ग्वार फली अभी ही आती है, जो कि सर्दियाँ स्टार्ट होती है तब से ही शुरू हो जाती है। ये खाने में थोड़ी मीठी होती है, लंबी वाली में हल्का सा कड़वा आता है। अब काचरों की तरफ चलते, क्योंकि काचरे कड़वे भी होते हैं। मैंने 250 ग्राम लिए हैं। इनको ऊपर से कट करके अपने को इसका बीज को टेस्ट करना होता है। अब कितने कड़वे निकलते और कितने मीठे। मेरे पास 10 काचरे थे, 5 कड़वे निकल गए और 5 ये मीठे। मैंने इस तरीके से इनको लंबा लंबा सुधार लिया है। और ये गंवार फली को मैंने रफली हाथ से ही इस तरीके से सुधार लिया है और दोनों सब्जी अपनी तैयार है, देख सकते हैं। और अब मैंने गैस ऑन किया और ये कढ़ाई रखी है। इसमें आप पीतल की कढ़ाई, एल्युमिनियम की कढ़ाई नहीं लें क्योंकि काचरे खट्टे होते हैं तो वो उसमें जाके रिएक्ट करेगा। और मैंने यहाँ पर ये 4 टेबल स्पून जितना ऑयल लिया है। इस सब्ज़ी में ऑयल अच्छा ही डालना है तो ही सब्ज़ी स्वादिष्ट बनेगी। और गर्म होने देते हैं तेल को। मैंने सब्ज़ी तैयार करने के लिए यहाँ पर तिल्ली का तेल लिया, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल अपना गर्म हो चुका है। मैंने हाफ टी स्पून जितना इसमें राई डाली है और 2-3 पिंच हींग डाल देते हैं। इसी के साथ आप 3 हरी मिर्ची, जो कि इस तरीके से मैंने मोटी-मोटी ही सुधारी है, ये डाल देते हैं। आप मिर्ची कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब अपन इसमें सबसे पहले काचरा ऐड करेंगे, क्योंकि अपन ने काचरों का छिलका नहीं उतारा है तो उसको कुक होने में थोड़ा समय लगेगा। अगर आप छिलका उतार कर काचरा डालते हैं तो पहले फली डालें और बाद में काचरा डालें। अब इसको थोड़ा सा अपन चला लेते हैं तेल में और इसको जल्दी कुक हो उसके लिए इसके अंदर अपन नमक ऐड कर देते हैं, क्योंकि नमक डालने से थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ हो जाता है तो इसको कुक होने में भी हेल्प होती है और जल्दी भी ये कुक हो जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये हाफ टी स्पून जितना नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और वन फोर टी स्पून जितनी ये हल्दी पाउडर। अब इन सबको एक बार अच्छे से अपन इसको मिक्स कर लेते हैं। ये सब्ज़ी बिल्कुल मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती थी, उसी तरीके से मैं आपको सिखा रही हूँ। और इन सबको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी अपने को इसमें पानी ऐड नहीं करना है। अब ढक्कन लगाकर इसको कुछ सेकंड के लिए मैंने कुक किया। अब इसके साथ अपन ऐड कर देते हैं ये ग्वार फली। अब इसको भी एक बार इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके अपन इसको वापस ढक्कन लगाकर एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करना है। अभी तक अपनी गैस की फ्लेम लो पर ही है और एक मिनट बाद इसको एक बार अपन चला लेते हैं। मैंने बीच में एक दो बार इसको सब्जी को चलाया था और अब अपन इसमें मसाले ऐड कर देते हैं। और वन टेबल स्पून जितनी मैं यहाँ पर ये लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट इस सब्ज़ी के अंदर अच्छे मसाले ही टेस्टी लगते हैं। तो और वन टेबल स्पून जितना ये धनिया पाउडर डाला मैंने, और इसी के साथ अब अपन इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी तक अपन ने इसमें पानी ऐड नहीं करा। अपन ने इसके अंदर पहले काचरे डाले तो काचरे ने अपना पानी रिलीज़ करा, उसी से ये सारी सब्ज़ी कुक हो चुकी है। अब इस स्टेज पे इसको मिक्स करके अगर आप सफ़र में जाते हैं तो इसको मिक्स करें और इसी तरीके से आप इसको ले जा सकते हैं। ये ड्राई सब्ज़ी आप एक दो दिन तक आराम से एंजॉय कर सकते हैं। बट अभी अपन थोड़ा सा इसमें झोल कर रहे हैं तो मैंने यहाँ पर इसमें वन फोर्थ कप जितना पानी ऐड किया है और इसको वापस अपन ढक्कन लगाकर एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर बॉईल आने तक कुक कर लेते हैं। और एक मिनट बाद ये अपनी सब्जी देख सकते हैं, एकदम माउथ वाटरिंग बनी है। गारंटी से आप एक रोटी खाते हैं ना तो चार रोटी ज़रूर खाने वाले हैं। और देख सकते हैं बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है। और ये अपनी सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब आप चाहें तो इसको मक्की की रोटी के साथ खाएं या बाजरे की रोटी के साथ खाएं या प्लेन रोटी के साथ खाएं, किसी के साथ भी खाएं। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। और ऐसी ही जैन सब्जी की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर बहुत सारी है, आप हमारे चैनल पर विजिट करें और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक और शेयर करें, कमेंट करके बताएं कि आपको और कौन सी रेसिपी सीखनी है। और अभी तक आपने Pragya's kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ।